नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं anil mohan ji द्वारा लिखा गया मोना चौधरी और devraj chauhan का एटमी धमाका, ZALIM
पार्ट 11।
जाने कितना वक्त बीत गया। कालू राम पूरे हॉल में फर्श पर लुढ़का पड़ा था। लहू से रंगा उसका चेहरा बहुत भयानक हो रहा था। उसकी दोनों आंखें गहरे जख्मों की तरह नजर आ रही थी। कभी कभार आंखों के काले छेद एकाध क्षण के लिए नजर आते, नहीं तो वह खून से भरे गड्ढे की भांति ही लग रहे थे। चीख चिल्लाकर गालियां देकर वह पस्त हो चुका था। उसके होठों से अब पीड़ा भरी कराहें बहुत कम निकल रही थी, परंतु उसकी कराहें रुकने का नाम नहीं ले रही थी। कमरे का माहौल बेहद खतरनाक बना हुआ था। वानखेड़े जाने कितनी बार कह चुका था लड़के से कि उसके बंधन खोले, परंतु लड़का अभी मौत की दुनिया से वापस ही कहाँ लौटा था। आंखों में खूंखारता समेटे, हाथ में चाकू थामे, कब से एक टक कालू राम को देखे जा रहा था। एकाएक कालू राम चीखा, कहाँ मर गया तू? मुझे अंधा कर दिया कुत्ते ने, जिंदा क्यों छोड़ दिया? मार दे मुझे, जान ले ले कुत्ते, एक बार तू मेरे हाथ लग जा, एक बार, उसके बाद मैं तेरी बोटी बोटी करके रख दूंगा, बहुत बुरा हाल करूंगा तेरा। एकाएक लड़के का शरीर हिला, चाकू उसके हाथों से निकलकर नीचे जा गिरा। फिर बेहद धीमे धीमे वह इस अंदाज में आगे बढ़ा जैसे नींद में चल रहा हो। चेहरा बिल्कुल सपाट था, अलबत्ता उसकी खूंखारता से भरी पुतलियां इधर उधर घूम रही थी। जाने क्यों वानखेड़े को महसूस हुआ कि लड़का और भी भयानक हो उठा था। मुझे खोलो बेवकूफ, बंधनों में जकड़ा वानखेड़े तड़पा, लेकिन लड़के पर कोई असर नहीं पड़ा। उन वहशी पुतलियों को इधर उधर घुमाता लड़का कमरे से बाहर निकलता चला गया। उसके बाहर निकलते ही जैसे कमरे में छाया मौत का सन्नाटा और गहरा गया। उसके बाहर निकलते ही जैसे कमरे में छाया मौत का सन्नाटा और गहरा गया। वानखेड़े को बेचैनी सी होने लगी। पाँच सात मिनट बाद लड़का लौटा। वह अपनी नींद वाली हालत में ही लग रहा था। चेहरे पर लिपटी मौत जैसे उसका पीछा छोड़ने का नाम नहीं ले रही थी। हाथ में पांच फीट का किसी पेड़ का छह इंच व्यास का तना थाम रखा था। वानखेड़े ने सूखे होठों पर जीभ फेरी। चेहरे पर अजीब से भाव आ गए थे। यह क्या करने जा रहे हो? मत करो, बहुत हो गया, वह अंधा हो चुका है। लड़के पर कोई असर नहीं हुआ, परंतु वानखेड़े के शब्दों पर नीचे पड़े कालू राम के शरीर में हरकत हुई। किसी तरह वह जल्दी से उठकर बैठ गया और दोनों हाथ इधर उधर फैलाकर जैसे लड़के को पकड़ने की चेष्टा करने लगा। साथ ही उसके होठों से धीमी कराहट और गुर्राहटें निकल रही थी। यह कालू राम की हिम्मत ही थी कि इतना कुछ होने पर भी वह खुद पर काबू पाए हुए था। कोई और होता तो कब का चीख चीख कर बेहोश होकर लुढ़का पड़ा होता।
करीब दो पल ठिठका लड़का हाथ में पकड़े पेड़ के उस मजबूत तने को उसने दोनों हाथों से सख्ती से थामा और फिर दोनों हाथों को सिर के पार ऊपर उठाता लेता चला गया। इसके साथ ही जैसे उसके चेहरे पर खूंखारता और दरिंदगी ढोल बजाकर नाचने लगी थी। हड़बड़ाहट में वानखेड़े की आंखें और फैल गई। लड़के की मंशा को तो वह तभी समझ गया था जब वह पेड़ के छोटे से मजबूत तने को लेकर आया था। मत करो, वानखेड़े खींचकर चीखा, यह तुम ठीक नहीं कर रहे। लड़के को होश कहाँ। वानखेड़े के शब्दों पर कालू राम की फैली बाहें तेजी से इधर उधर जाने लगी। तभी लड़का थोड़ा सा आगे बढ़ा और साथ ही साथ दोनों हाथों में थमा चट्टान की तरह मजबूत तना गच की आवाज के साथ कालू राम के ठीक सिर पर जा लगा। कालू राम गला फाड़कर चीखा और मरते सांप की तरफ तड़पा। दोनों हाथों से उसने सिर को थाम लिया और नीचे लुढ़कता चला गया। उसका सिर फट गया था। खून इस तरह बहने लगा था जैसे किसी ने भरी बाल्टी खून की सिर पर उड़ेल दी हो। सब कुछ ऐसा नजर आ रहा था कि जैसे एकाएक कोई खून का समुद्र आंखों के सामने आ गया हो। वानखेड़े ने दो पलों के लिए आंखें बंद करके मुंह फेर लिया। कालू राम की हालत ऐसी थी कि बयान करना कठिन हो रहा था। कभी वह दोनों हाथों से सिर थामता तो कभी नीचे लेटकर दोनों हाथ फैलाकर तड़पने लगता। लड़का फिर आगे बढ़ा, दोनों हाथों से उसी तरह पेड़ के उस मजबूत तने को थामे। उसके चेहरे पर अब और भी गहरे वैशी भाव सिमट आए थे। आंखों में खूंखारता ही खूंखारता नाचती नजर आ रही थी। उसके पीछे होठों ने जैसे उसके चेहरे को दरिंदा बनाकर रख दिया था, कुछ ऐसा ही लग रहा था। वह दबे पांव बेआवाज वह कालू राम के पास पहुंचा और धीरे धीरे घुटनों के बल नीचे बैठ गया। कालू राम का चेहरा उसके घुटनों से सिर्फ दो फीट दूर था। इस वक्त कालू राम दोनों हाथों को छाती पर रखे लंबी लंबी सांसें ले रहा था और होठों से पीड़ा भरी कराहें बेहद दर्द भरे ढंग से निकल रही थी। सिर से बहता खून सिर के आसपास फैला जैसे खून का तालाब बना रहा था। लड़के के चेहरे पर एकाएक जलजले के भाव उभरे। पेड़ की मजबूत टहनी को थामे दोनों हाथ एकाएक सिर से ऊपर गए और नीचे आते ही उस कठोर तने का वार वेग के साथ कालू राम के माथे पर हुआ। गच! कालू राम का शरीर जोरों से कांपा और शांत हो गया। उसका माथा और सिर फटकर मांस के लोथड़ों में इस तरह बिखर गया था कि जैसे किसी ट्रक के पहिए ने उसके सिर को कुचल दिया हो। खून के मोटे मोटे गाढ़े छींटे लड़के के चेहरे पर आ चिपके थे। पेड़ का वह तना भी खून से रंग गया था। लड़का उसी तरह बैठा मौत में डूबा कालू राम की विभत्स लाश को देखे जा रहा था।
जालिम। वानखेड़े के होठों से कांपती सी गहरी सांस निकली और उसने आंखें बंद कर ली। रुस्तम राव ने वानखेड़े के हाथ पांव के बंधन खोले। वानखेड़े किसी तरह उठा और अपने हाथ पांव को हिलाने मसलने लगा। नजरें बार बार कालू राम की डरावनी लाश पर जा रही थी। चेहरे पर गंभीरता थी। रुस्तम राव काफी हद तक अपने पर काबू पा चुका था और हर बीतते पल के साथ सामान्य हालत में आता जा रहा था। खून से सने हाथ मुंह जब वह साफ करके बाथरूम से वापस आया तो रुस्तम राव के चेहरे पर पहले जैसे मीठे भाव ही नाचते नजर आए। वानखेड़े की निगाह रुस्तम राव पर जा टिकी। इस वक्त रुस्तम राव को देखकर कोई भी नहीं कह सकता था कि कुछ वक्त पहले दरिंदगी और वहशत के तूफान का जन्मदाता बना हुआ था वह। उसकी कमीज अभी भी खून से सनी हुई थी। रुस्तम राव वानखेड़े को देखकर मुस्कुराया। क्यों बाप, क्या हाल है तेरा? वानखेड़े उसे घूरता रहा। लगता है अपन का पुलिस वाला बाप नाराज होएला। क्या नाम है तुम्हारा? रुस्तम। रुस्तम राव। रुस्तम राव अब बराबर मुस्कुरा रहा था। बाप, तू तो अपन से पूछताछ करेला है, बंद करने का इरादा है क्या? तुमने मेरे सामने इस आदमी का खून किया, इसे ऐसी बुरी मौत मारा कि बरोबर किया, बिल्कुल मारेला है। लेकिन बाप, तेरी खोपड़ी में भूस भरेला है क्या? तेरे को मालूम नहीं कि यह अपन दोनों को मारेला था। रुस्तम राव ने अपना हाथ सिर के बालों में फेरा। वानखेड़े दांत भींचकर रुस्तम राव को देखने लगा। मानता हूँ तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन जब तुमने उसकी एक आंख फोड़ी तो वह हमें मारने के काबिल नहीं रहा था। तुम्हें रुक जाना चाहिए था। दूसरी आंख फोड़ने की क्या जरूरत थी? ए पुलिस वाले बाप, तेरी अक्खी खोपड़ी खाली होएला है। रुस्तम राव ने मुंह बनाकर कहा। एक आंख फोड़कर उसे जिंदा छोड़ेला तो ठीक होने पर वो अपन को ढूंढकर धोखे से मार देता, इसलिए उसका दोनों आंख ही अपन ने फोड़ेला, किस्सा ही निपटाएला है, सिरदर्दी नहीं पालेला अपन। वानखेड़े गहरी निगाहों से रुस्तम राव को देखने लगा। वह विश्वास नहीं कर पा रहा था कि क्या यही वह मासूम सा लड़का है जो कुछ देर पहले दरिंदा बना हुआ था। कालू राम की जान लेने की भी जरूरत नहीं थी, उसके बिना भी काम चल सकता था। लेकिन जिस पागलपन भरे अंदाज में तुमने उसे मारा, वह देख पुलिस वाले बाप, रुस्तम राव वानखेड़े पर नजरें टिकाकर कह उठा, ज्यादा सयाना नहीं बनेला। दोनों आंखें गवाकर वो जिंदा रहता तो बहुत बुरा होता, पेट कहाँ से भरता। वो अपन को तेरे सामने खुद बोलेला कि अपन की जान लो, अपन ने उसकी जान लेकर भला करेला है। भला? वानखेड़े ने होठ चबाए। कहाँ रहते हो तुम?
मुंबई में टिकेला है बाप, पर अब और नहीं पूछना बाप, अपन को मालूम है तू अब इलाका पूछेला, फिर गली और उसके बाद अपन के घर का नंबर पूछेला। सब कुछ यहीं रहने दे बाप, मामला खत्म करेला तू। तू जानेला कि अपन ने इसको बरोबर किया तो राइट किएला है, नहीं तो ये तेरे को और अपन को खल्लास करेला। वानखेड़े जानता था कि लड़का ठीक कह रहा है। दोनों कई पलों तक एक दूसरे को घूरते रहे। devraj chauhan और मोना चौधरी के मामले से तेरा क्या वास्ता है? अपन किसी से कोई वास्ता नहीं रखेला बाप। अपन इस वक्त सिर्फ devraj chauhan का डंडा बजाएला है। तेरे को पहले ही समझाएला कि इस लफड़े से दूर जा, नहीं तो ऊपर जाकर भगवान से नहीं बोलेला कि रुस्तम राव ने तेरे को साफ कर दिएला है। रुस्तम राव के होठों पर मुस्कान थी। चलता है बाप, अभी बहुत काम करेला है अपन ने। अपन को पीछे से आवाज नहीं मारेला, रोकेला नहीं, नहीं तो फिर तो बोलेला कि अपन ने तेरे साथ लफड़ा किएला है। कहने के साथ ही रुस्तम राव पलटा और खुले दरवाजे की तरफ बढ़ गया। वानखेड़े रुस्तम राव को तब तक देखता रहा जब तक वह दरवाजे से बाहर नहीं निकल गया। रोकना चाहकर भी वानखेड़े रुस्तम राव को रोक नहीं सका। जाली तौर पर उसकी निगाहों में रुस्तम राव ने कालू राम की जान लेकर कोई गलत काम नहीं किया था। ऐसा करके उसने अपनी और उसकी जान बचाई थी, वरना कालू राम तो उन्हें छोड़ने वाला नहीं था। वानखेड़े की निगाहों में अगर कुछ गलत हुआ था तो सिर्फ यह कि रुस्तम राव ने कालू राम को बहुत ही वहशियाना और खूंखारतापूर्ण ढंग से मारा था। वानखेड़े की निगाह कालू राम की लाश पर गई, जो इतनी भयानक लग रही थी कि कमरे के माहौल में डर सा पैदा कर रही थी। उसका चेहरा तो ठीक से नजर भी नहीं आ रहा था। वानखेड़े ने गहरी सांस ली और आगे बढ़कर एक तरफ पड़ी अपनी रिवॉल्वर उठाई और बाहर निकलता चला गया। दिलो दिमाग पर अभी भी रुस्तम राव का वहशी रूप नाच रहा था। रुस्तम राव बाहर निकलते ही ठिठका। सामने ही अंधेरे में मध्यम रोशनी में चमकता फकीर बाबा खड़ा था। बाबा तुम? रुस्तम राव के होठों से निकला। बाबा की आंखों में तीव्र चमक उभरी स्पष्ट नजर आ रही थी। मार दिया कालू राम को? फकीर बाबा का स्वर शांत था। जवाब में रुस्तम राव कुछ नहीं बोला। माथे पर बल से उभरे। हर जन्म में वह तेरे हाथों से ही मरता है। मैंने पहले ही कहा था कि तू हर बार दिखने में जितना छोटा लगा, काम करने में बड़ों को भी मात कर गया। तेरे को मालूम है, जब यह जंग शुरू हुई थी तो कालू राम मेरी ही औलाद था। मैं कुछ नहीं जानता, लेकिन इतना जानता हूँ कि बाबा कि आपकी आवाज और चेहरा जैसे पहले कहीं देखा है, लेकिन मुझे पक्का यकीन है कि यह सब कुछ मैंने इस जन्म में नहीं देखा। फकीर बाबा के चेहरे पर गहरी मुस्कान उभरी।
सब कुछ याद आएगा तेरे को। अब चलता हूँ, इतना वक्त नहीं कि तेरे से ज्यादा बात कर सकूं। बहुत जल्द तुम सबको बताऊंगा कि हर जन्म में क्या क्या कहर ढाते रहे हो। मुझे जरा सी तकलीफ जरूर हुई कि तूने कालू राम को मारा, जो दो जन्म पहले मेरा बेटा था। यह तकलीफ तब भी हुई थी, लेकिन जो जैसा करेगा फल तो भुगतेगा ही। बाबा, तुम्हारी बातें सुनकर मैं पागल। आंखें बंद कर बेटा, फकीर बाबा कह उठा। क्यों? आंखें बंद कर, मैं बहुत जल्द तुम सबसे मिलकर बीते जन्मों की बातें बताऊंगा। कुछ ना समझते हुए भी रुस्तम राव ने आंखें बंद की। चंद सेकंडों बाद खोली तो फकीर बाबा कहीं भी नजर नहीं आया। चेहरे पर गंभीरता ओढ़े रुस्तम राव अंधेरे में खड़ा वहीं नजरें दौड़ाता रहा, लेकिन फकीर बाबा का तो कहीं भी नामो निशान नहीं था। रुस्तम राव जब फार्म वाले बंगले पर पहुंचा तो रात के तीन बज रहे थे। पहरे पर मौजूद नीचे बाहर सबसे पहले उसे बांकेलाल राठौर ही मिला। ओए छोरे, बांकेलाल राठौर ने उसे तभी पहचान लिया था जब वह अंधेरे में ही था। वह ऊंचे स्वर में कह उठा, आधी आधी रात को यूं मत घूमियो कि गड़बड़ हो गयो तो थारी आदत बिगड़ो, यूं ठीक ना होवे। मारी बात बहुत बड़ियो। बांकेलाल राठौर के शब्द मुंह में ही रह गए। रुस्तम राव लाइट के दायरे में आ गया था और बांकेलाल राठौर की निगाह उसकी खून में डूबी कमीज पर जा टिकी थी। खून सूख जाने की वजह से कमीज में अकड़न सी आ गई थी। आंखें सिकोड़े बांकेलाल राठौर ने माथे पर बल डाले रुस्तम राव के चेहरे को देखा। मारे को तो लागो तो खून के दरिया में डुबकी मार के आयो हो। बांकेलाल राठौर की आवाज में पैनापन आ चुका था। एक बात तो मारे कान में बतायो, तू आधी आधी रात को घूमो हो, थारे में कोई ड्रैकुला का भूत ना घुसायो। मारे को तो थारा हाल देखकर यो ही लगो कि तम दो चारों का खून पीकर आयो। बांकेलाल के चेहरे पर तीखे भाव आ चुके थे। रुस्तम राव के होठों पर शांत मुस्कान उभरी पड़ी थी। कुछ नहीं होइला बाप, मारे को अपनो बाप भी कहो तू और बनो तुम मारो बाप। बांकेलाल राठौर का स्वर सख्त हो गया। बता मारे को का तीर मारकर वापस मरियो? कालू राम मिला था अपुन को, अपुन ने बरोबर करेला उसको। बांकेलाल राठौर चौंका। कालू राम? हाँ बाप। तन्ने वर्दिता प्रेत को? हाँ बाप। बांकेलाल राठौर ने हैरानी और अजीब सी निगाहों से रुस्तम राव को देखा। छोरे, तू सच बोलो या मारी मूंड को नीची करने को ऐसो बोलो? रुस्तम राव के होठों पर छाई मुस्कान गहरी हो गई। अपन सच बोलेला है बाप, खाली पीली बोम नहीं मारेला। कालू राम अपन को बरोबर करने का था, पर अपन ने कालू राम को बरोबर किएला।
बांकेलाल राठौर के जिस्म में हल्की सी सिरहन दौड़ी, कालू राम को याद करके कि अथाह ताकत के मालिक को इस लड़के ने कैसे मारा होगा। यो सुनकर मारे को अच्छा नहीं लगो छोरे। बांकेलाल राठौर अपने पर काबू पाता हुआ बोला, तम ही सबको बढ़ता रहो तो हम किसको बढ़ेगा? तम तो मारी मूछों को भी बढ़कर रख दो, हम किसको वास्ते है? मारे को भी तो किसी को बढ़ने का चांस दियो कि नहीं? मुस्कुराता रुस्तम राव आगे बढ़ गया। यो तो कालू राम को बढ़ आयो। जाते रुस्तम राव को घूरते बांकेलाल ने अपनी मूछ को उंगली लगाई। मारे को विश्वास ना होवे, पर हम जानो कि यो छोरो सही बोलो, झूठ ना बोलो। पर एक बात मारी खोपड़ी में न फंसो कि यो दूध पीने वाले छोरे ने विस्की पीने वाले राक्षस को कैसे मारा होयो। यो छोरा तो ठीको नजर आओ, कहीं से भी टूटो फूटो नहीं। बांकेलाल राठौर के चेहरे पर उलझन और हैरानी छाई रही, क्योंकि वह जानता था कि कालू राम को जान से खत्म करना जैसे आसमान से तारे तोड़ने के बराबर था और रुस्तम राव वास्तव में तारे तोड़ लाया था। अभी रुस्तम राव सात आठ कदम ही आगे बढ़ा था कि ठिठक गया। दाएं तरफ उसने devraj chauhan को खड़े देखा जो उसे घूर रहा था। उसकी तीखी निगाह रुस्तम राव की खून से सनी कमीज और उसकी बिगड़ी हालत पर थी। रुस्तम राव devraj chauhan के पास जा पहुंचा। अपुन आयला है बाप, रुस्तम राव ने सामान्य स्वर में कहा। वो तुम बांके से कह रहे थे कि तुमने कालू राम को मार दिया है। devraj chauhan का स्वर सपाट था। हाँ बाप, रुस्तम राव ने हाथ की उंगलियों से अपने सिर को खुजला। वो अपन को बरोबर करने को था, वो अपन का गला पकड़कर दबाएला, पर अपन ने उसे साफ किया बाप। वो उधर कोई पुलिस वाला भी होएला, अपन के बाद वो उसको भी खल्लास करने को था, पर अपन ने उसे खल्लास कर दिया बाप। devraj chauhan के चेहरे पर स्पष्ट तौर पर हैरानी उभरी। कैसे कर दिया बाप? वो तो मरने का मना करेला, पर अपन ने उसका आखिरी सांस भी खींचकर बाहर को किएला। कहते हुए रुस्तम राव के चेहरे पर मुस्कान थी। devraj chauhan के होठों से गहरी सांस निकली और अजीब से अंदाज में मुस्कुरा पड़ा। मैं तुम्हें अभी तक ठीक से समझ नहीं पाया कि तुम हो क्या। और बाप, अपन तेरा बच्चा होएला है, सच बाप, अपन तेरे से झूठ नहीं बोलेला। पर वो क्या है कि कभी-कभी अपन का फेजा फिरेला तो अपन को होश नहीं रहेला कि। devraj chauhan कुछ दूर टहलते बांकेलाल राठौर की आवाज कानों में पड़ी। यो छोरा बहुत लंबी चौड़ो तीर मारकर आयो हो, थारे पासो कोई गोल्ड वोल्ड का मेडल होवे तो इसको गले में बांधकर पीठ थपथपा दयो, पर धीरे से, कहीं मारो छोरे की पीठ की हड्डी में क्रैक ना आ जायो। रुस्तम राव हौले से हंसा। devraj chauhan अभी तक अजीब सी मुस्कान के साथ रुस्तम राव को देख रहा था।
बाप, रुस्तम राव पुनः बोला, अपन को मोना चौधरी के मकान पर पहुंचने में देर होएला, उधर सब सोएला होएगा, अपन कोई हलचल वहां नहीं देखेला बाप, अपन को नहीं मालूम कि कल मोना चौधरी मकान पर होएला कि नहीं। देवराज चौहान ने सिर हिलाते हुए सिगरेट सुलगाकर कश लिया। कोई बात नहीं, अब हमारे पास इतना वक्त नहीं कि हम रुक सकें। देवराज चौहान का स्वर गंभीर और सख्त था। कल हम मोना चौधरी के मकान पर हमला बोलेंगे और हर हाल में मोना चौधरी को पकड़कर उससे अमित के बारे में। बाप, रुस्तम राव के होठों से निकला, अमित मोना चौधरी के पास नहीं होएला, वो तो कालू राम ने उसे किसी भिखारी की टोली में फिट किएला है। अपन तेरे को सब बताता है कि वो साला मुंबई वाले सेठों ने कैसा गड़बड़ किएला है। अपन ने रूपक लाल सेठ और कालू राम की बातें सुनेला है। भागीरथ सेठ और रूपक लाल में कोई दुश्मनी नहीं होएला, वो तो उन दोनों का किसी बात के वास्ते शर्त लगेला, इसी वास्ते अपन लोगों को इस्तेमाल करके वो शर्त हार जीतेला बाप। देवराज चौहान चौंका, क्या मतलब? अपन तेरे को सब बताएला बाप, सुनकर तेरी खोपड़ी में बम फटेला और अपन दिन निकलने तक अमित को ढूंढेला बाप, वो कहीं पे भिखारी बनेला है। कहने के साथ ही रुस्तम राव ने वहीं खड़े खड़े देवराज चौहान को रूपक लाल चंदोलिया और कालू राम के बीच होने वाली सारी बातें बता दी। पूरी बात सुनते ही देवराज चौहान का चेहरा दरिंदगी की छाया के पीछे छिप गया। बंगले के ड्राइंग हॉल में देवराज चौहान, जगमोहन, सोहनलाल, बांकेलाल राठौर और रुस्तम राव मौजूद थे। अब कोई पहरेदार के तौर पर कहीं भी मौजूद नहीं था। देवराज चौहान के होठ भिंचे हुए थे। जगमोहन के चेहरे पर भी गुस्सा था। सोहन लाल सोफा चेयर पर पसरा गोली वाली सिगरेट के कश ले रहा था। बांकेलाल राठौर और रुस्तम राव के चेहरे अपेक्षाकृत शांत थे, परंतु अपने दिमागी तनाव पर काबू पाने के लिए बांकेलाल राठौर बार बार हाथ की उंगली को मूछों तक ले जाता। कुछ देर पहले ही रुस्तम राव ने मुंबई फोन करके थापर से बात करने की कोशिश की थी, लेकिन जवाब में सुनने को यही मिला कि शाम से ही थापर साहब का कुछ पता नहीं कि वह कहाँ गए हैं। देवराज चौहान ने भिजे दांतों से बारी बारी सबको देखा। रुस्तम राव ने रूपक लाल चंदोलिया और कालू राम की जो बातें सुनी, उससे यह स्पष्ट हो चुका था कि वह और भागीरथ मल्होत्रा अपनी किसी शर्त के तहत ही दुश्मनी का नाटक करके अमित को मोहरा बनाकर अपनी हार जीत का फैसला करने पर लगे हैं। देवराज चौहान ने एक एक शब्द चबाकर कहा, यानी कि अगर मैं मोना चौधरी से जीत जाऊं तो भागीरथ मल्होत्रा की जीत होगी, अगर मोना चौधरी जीत जाए तो रूपक लाल चंदोलिया जीत जाएगा।
अपनी शर्त की वजह से वे हमें नचा रहे हैं और ऐसी धोखेबाजी मुझे पसंद नहीं। सबकी नजरें devraj chauhan के क्रोध भरे चेहरे पर थी। मारे थापर साहब को भी तो ये बात मालूम ना हो हो तो थापर साहब इस मामलों को कभी सुंगो भी नहीं। बांकेलाल राठौर गंभीर स्वर में कह उठा, मैं अभी इसी वक्त धोखे वाले इस मामले से अलग होता हूँ। devraj chauhan ने भींचे स्वर में कहा, अमित का क्या होता है या फिर मोना चौधरी क्या करती है, अब मुझे किसी बात से वास्ता नहीं। मेरे साथ जगमोहन सोहन लाल भी अलग हो रहे हैं। सुबह होते ही हम यहाँ से चले जाएंगे। कहने के साथ ही devraj chauhan ने बांकेलाल राठौर और रुस्तम राव को देखा। तुम दोनों थापर के आदमी हो, मैं तुम पर अपना कोई ऑर्डर लागू नहीं कर सकता, इसलिए इस बात की तुम्हें पूरी छूट है कि तुम दोनों जो चाहो करो। बाप, रुस्तम राव शांत स्वर में बोला, थापर साहब अपन को बोला कि तुमने वो ही करेला है जो devraj chauhan बोलेगा, इसलिए अपन तब तक तुम्हारी पूरी बात मानेला जब तक थापर साहब अपन को वापस नहीं बुलाता। छोरा ठीक ही तो कहो हो। बांकेलाल राठौर ने अपनी मूछ को उंगली लगाई। थापर साहब जब तक मारे को नया ऑर्डर ना देवे तब तक हम थारी सेवा में ही पीछे रहेंगे। devraj chauhan के होठ और भिंच गए। अच्छी बात है, हम अभी से यह सारा मामला खत्म करके अपने कदमों को समेटते हैं। जो भी हो, अब अमित के मामले पर काम नहीं किया जाएगा। दिन निकलने पर हम सब वापस मुंबई चलेंगे। devraj chauhan ने अपना फैसला सुनाया। और मुंबई में? सोहन लाल ने गहरी सांस लेकर कहा, गोल्ड फॉल्ट में डकैती की तैयारी शुरू, जहां मक्खी भी नहीं जा सकती वहां पहुंचना है हमें। इससे अच्छे तो यहीं भले हैं। devraj chauhan के चेहरे पर कठोरता नाच रही थी। और भागीरथ मल्होत्रा का क्या किया जाए? उसने हमारे साथ झूठ बोला है, धोखेबाजी की है। जगमोहन सख्त स्वर में बोला, उसे इस तरह नहीं छोड़ा जा सकता। कुछ कहने की अपेक्षा devraj chauhan के होठ और भी सख्ती से भिंच गए। devraj chauhan और बाकी सब अगले दिन सोकर उठे तो आठ नौ का वक्त हो रहा था। सबके दिलो दिमाग इस तनाव से मुक्त थे कि उन्हें लड़ाई नहीं करनी। अब किसी भी तरह की पहरेदारी देने के लिए दिन रात सतर्क खड़े रहना नहीं पड़ेगा। जब वे सब चाय पी रहे थे तो तब धीरे धीरे उन्हें इस बात का एहसास हुआ कि रुस्तम राव उनके बीच नहीं है। बांकेलाल राठौर ने उसे सब जगह तलाश किया, परंतु रुस्तम राव बंगले पर था ही नहीं। यो छोरा फिर कोई नयो तीर मारो, बांकेलाल राठौर बड़बड़ा उठा। चाय समाप्ति पर devraj chauhan ने कहा, नहा धोकर तैयार हो जाओ, अब हम मुंबई चलेंगे।
मोना चौधरी, सोहनलाल बोला, उसके बारे में कुछ सोचा है? इस मामले में हाथ खींच लेने के साथ ही मोना चौधरी से हमारा वास्ता खत्म हो गया है। देवराज चौहान ने शब्दों को चबाकर कहा, वह जो भी करे, हमें उसको रोकने की जरूरत नहीं। मोना चौधरी के बारे में फिर किसी ने कोई बात नहीं की। सब चलने की तैयारी में लग गए। तैयारी के बाद उन्हें रुस्तम राव की वापसी का इंतजार करना था। उसे भी तो साथ ले चलना था, परंतु रुस्तम राव तो नहीं पहुंचा। अलबत्ता जब ग्यारह बज रहे थे और वे लगभग तैयार हो चुके थे, तब मोना चौधरी और उसके साथियों ने उन्हें आ घेरा। मोना चौधरी के हाथ में गन थी। उसने रफ्तार के साथ मुख्य दरवाजे के भीतर प्रवेश किया था। उसके पीछे रिवॉल्वर थामे सूरज सिंह था। पारसनाथ और महाजन ने दो अन्य खुली खिड़कियों से भीतर प्रवेश किया था। सबके चेहरों पर खतरनाक भाव थे। सूरज सिंह तो जैसे गुस्से से पागल हो रहा था। साथ ही साथ वे इस बात को लेकर हैरान थे कि आज कोई पहरा नहीं, कोई सतर्कता नहीं, मुकाबले के लिए कोई तैयार नहीं, माहौल में किसी तरह का तनाव भी नहीं। देवराज चौहान, सोहनलाल और बांकेलाल राठौर सामने ही बैठे थे। जगमोहन तब वहां नहीं था। मोना चौधरी और उसके साथियों को देखकर भी वे लोग शांति से बैठे रहे। किसी ने कोई हथियार उठाने या दूसरी तरह की कोई हरकत करने की चेष्टा नहीं की। लो, कुड़ी भी आ गई। मोना चौधरी को देखते ही बांकेलाल राठौर के होठों से निकला। मोना चौधरी के होठ भिंचे हुए थे, परंतु आंखों में भारी तौर पर उलझन थी। मारे को ना ही लड़ना वड़ना, अभी तो बढ़ना रोको है हम। बांकेलाल राठौर अपना हाथ हिलाकर बोला, इब मारे को आराम की जरूरत होवे। मोना चौधरी उसी तरह खड़ी रही। महाजन ने पैंट में फंसी बोतल निकाली और घूंट भरा। यहाँ का तो नक्शा ही समझ में नहीं आ रहा। महाजन ने मोना चौधरी से कहा, नक्शा वक्शा ना हो यहाँ तो, यहाँ तो इब सीधा मैदान दिखो। बांकेलाल राठौर ने उंगली को मूंछ पर लगाया, जिधर का मन होवे ऊंट को घुमाई ले। पारसनाथ के खुरदुरे चेहरे पर न समझ में आने वाले भाव थे। सूरज सिंह खूनी निगाहों से देवराज चौहान को घूरे जा रहा था। तभी जगमोहन ने ड्राइंग हॉल में कदम रखा। वहां का नजारा देखकर पल भर के लिए ठिठका, फिर आगे बढ़ाया। मोना चौधरी ने देवराज चौहान से नजरें हटाकर जगमोहन को देखा। तुम्हें हैरानी हो रही होगी कि आज तुम्हारे आने का जवाब क्यों नहीं दिया जा रहा। जगमोहन ने गंभीर स्वर में कहा, सच बात तो यह है कि हम लोग इस मामले से पीछे हट गए हैं। अब तुम अमित के साथ कुछ भी करो, हमें कोई मतलब नहीं, कोई वास्ता नहीं। मोना चौधरी के होठ सिकुड़े। क्यों?
मोना चौधरी का लहजा कठोर था। जगमोहन ने स्पष्ट तौर पर बता दिया कि असल बात क्या है। सुनकर मोना चौधरी के माथे पर बल पड़ गए। तुम्हारा मतलब कि रूपक लाल चंदोलिया और भागीरथ मल्होत्रा के बीच कोई दुश्मनी नहीं? मोना चौधरी के होठों से निकला। उन दोनों के बीच कोई शर्त है, इसलिए अमित वाला ड्रामा किया कि रूपक लाल ने महीने के भीतर उसे पाना है और भागीरथ मल्होत्रा ने उसे रूपक लाल के हाथों से दूर रखना है। ऐसे में महीने बाद जो जीतेगा, शर्त में भी उसे विजयी माना जाएगा। हाँ, जगमोहन ने सिर हिलाया। कैसी शर्त लगी है उन दोनों के बीच? इसकी अभी कोई जानकारी नहीं, सोहन लाल ने गहरी सांस लेकर कहा। मोना चौधरी की पीछे निगाहें देवराज चौहान पर जा टिकी। मैं तुमसे पूछ रही हूँ देवराज चौहान, क्या यह बात सच है? मोना चौधरी उलझन में थी। कम से कम मेरी मौजूदगी में तो मेरे साथी झूठ नहीं बोल सकते। देवराज चौहान की आवाज बेहद शांत थी। बकवास करता है यह। सूरज सिंह रिवॉल्वर वाला हाथ हिलाकर गुर्रा उठा। अपनी जुबान को लगाम दे कमीने। एकाएक जगमोहन दरिंदे की तरह गुर्रा उठा। गलत जुबान बोला तो इसी वक्त तेरे जिस्म के टुकड़े टुकड़े करके रख दूंगा। हम टुकड़े नहीं करता। बांकेलाल राठौर सूरज सिंह को देखकर जहरीले स्वर में कह उठा, हम तो बढ़ता है। सूरज सिंह दांत पीसकर मोना चौधरी को देखने लगा। देवराज चौहान, मोना चौधरी ने कठोर स्वर में कहा, अगर यह मान भी लिया जाए कि तुम इस मामले से हट गए हो, लेकिन हम में दुश्मनी की जो दीवार बुलंद हुई है वह तुम जो करना चाहती हो उसे करने की कोशिश करके देख लो। देवराज चौहान ने कठोर नजरों से मोना चौधरी को देखा। हमने इस मामले से हाथ अवश्य खींचे हैं, लेकिन हम वही हैं, हमारे हाथ वही है। आगे जो तुम ठीक समझो, हम तुम्हारी हर बात का जवाब देने के लिए तैयार हैं। मोना चौधरी और देवराज चौहान कई पलों तक एक दूसरे को घूरते रहे। मैं कहता हूं ये लोग झूठ बोल रहे हैं, सूरज सिंह चीख कर कह उठा। यह इन लोगों की कोई चाल है, इसकी बातों में मत आओ मोना चौधरी। कुक्कर दी तरह कू कू करता ही रहेगा। बांकेलाल राठौड़ बड़बड़ा उठा। महाजन ने हाथ में थमी बोतल से घूंट भरा। मैं सच झूठ को अच्छी तरह पहचानता हूँ, पारसनाथ ने सपाट स्वर में कहते हुए अपने खुरदुरे चेहरे पर हाथ फेरा। देवराज चौहान झूठ नहीं बोल रहा। सूरज सिंह के होठों से धीमी गुर्राहट निकली। उसने अपनी कोवे की चोंच जैसी नाक को मसला। उसकी आंखें अंगारों की तरह लाल हो रही थी। सुजान सिंह की मौत का जिम्मेदार उसकी नजरों के सामने था। खास यही वजह थी कि वह पागल सा होता जा रहा था।
लेकिन हम देवराज चौहान को इस तरह नहीं छोड़ सकते। इसने हमसे दुश्मनी ली है और अपने बस में रहो मोना चौधरी। देवराज चौहान ने एकाएक खड़े होते हुए मौत के सर्द लहजे में कहा, हमारी चुप्पी को गलत मत समझो। मैं चाहूं तो मेरे एक इशारे पर तुम लोगों को अभी इसी वक्त भूना जा सकता है। तुम रुस्तम राव को भूल रही हो। इस वक्त वह तुम सबको गन के निशाने पर रखे हुए है। यहाँ की सारी बातें भी सुन रहा है। कहते हुए मोना चौधरी की आंखों में झांकते हुए देवराज चौहान मोना चौधरी की तरफ बढ़ा। तुम क्या समझती हो, हम तुमसे इस कदर लापरवाह हो गए थे कि तुम आकर हमें गोलियों से भून दो? पास पहुंचकर देवराज चौहान ने मोना चौधरी के हाथ में दबी गन की नाल पकड़ी। छोड़ दो गन को, नहीं तो हम में से एक दो नहीं सब मरेंगे। रुस्तम राव का निशाना बहुत पक्का है। मोना चौधरी के दांत भिंच गए। जगमोहन, सोहन लाल और बांकेलाल राठौर के हाथों में भी रिवॉल्वरें नजर आने लगी। मोना चौधरी ने ठंडी निगाहों से देवराज चौहान की आंखों में झांका। देवराज चौहान के चेहरे के भावों में कोई बदलाव न आया। छोड़ो गन, देवराज चौहान ने पहले वाले स्वर में कहा। मोना चौधरी भिचे होठों से गन थामे देवराज चौहान को घूरती रही। तभी बाहर वाहनों के रुकने की आवाज आई, परंतु कोई भी अपनी जगह से न हिला। सब ऐसी स्थिति में थे, हालात ही ऐसे बन गए थे कि कोई अपनी जगह छोड़ने को तैयार नहीं था। कदमों की आहटें उनके कानों में पड़ी। भीतर प्रवेश करने वालों में सबसे पहला जो चेहरा नजर आया वह थापर का था। थापर एक ही निगाह में सारा माजरा समझ गया। उसके पीछे कीमती कपड़े पहने पांच ऐसे व्यक्ति थे जो बेहद खाते पीते संपन्न नजर आ रहे थे। उनके बीच भागीरथ मल्होत्रा और रूपक लाल चंदोलिया मौजूद थे। दोनों के चेहरे फक और उल्टे पुलटे थे, डर में नहाए हुए लग रहे थे वे। थापर फौरन देवराज चौहान और मोना चौधरी के पास पहुंचा। उसके चेहरे पर गंभीरता थी। उसने बारी बारी दोनों को देखा। यह झगड़ा यहीं खत्म कर दो, थापर ने गंभीर समझाने वाले स्वर में कहा, क्योंकि जिस वजह से यह झगड़ा शुरू हुआ वह सिरे से ही बेबुनियाद थी। भागीरथ और रूपक लाल ने महज अपनी शर्त को जीतने के लिए इतने बड़े खूनी खेल को अंजाम दे डाला। देवराज चौहान ने बिना कुछ कहे गन पर से हाथ हटा दिया। थापर ने मोना चौधरी से गन ली और एक तरफ फेंक दी। देवराज चौहान और मोना चौधरी कठोर निगाहों से एक दूसरे को देख रहे थे। तुम लोगों को शायद मालूम नहीं कि, थापर ने कहना चाहा, परंतु जगमोहन ने टोक दिया, हमें सब मालूम हो चुका है, सिवाय इसके कि इन दोनों की क्या शर्त थी। जगमोहन बोला। थापर ने सख्ती भरे अंदाज में भागीरथ को देखा।
इन दोनों के बीच एक युवती आ गई है, जैसा कि मैंने पहले बताया था। कहते हुए थापर ने devraj chauhan और मोना चौधरी पर निगाह मारी। उसे ये दोनों ही पाना चाहते हैं, लेकिन अपनी दोस्ती और पार्टनरशिप पर भी आंच नहीं आने देना चाहते। इस कारण इन दोनों ने यह शर्त रखी, अगर अमित रूपक लाल के पास पहुंच जाता तो रूपक लाल जीत जाता, ना पहुंचता तो जीत भागीरथ की होती, यानी कि जो जीतता वही उस युवती से शादी कर लेता, अपना बना लेता। बल्ले बल्ले ऐसे ब्याह दे, बांकेलाल राठौर कह उठा, ऐसो ब्याह तो नर्क में ना हो वो। मोना चौधरी के दांत खिंच गए। वह पलटी, कुछ दूर खड़े रूपक लाल चंदोलिया को देखा, फिर फर्श को रौंदने वाले अंदाज में रूपक लाल चंदोलिया की तरफ बढ़ने लगी। एकाएक वहां पैना सन्नाटा छा गया। रूपक लाल चंदोलिया का चेहरा एकाएक फक पड़ गया। यह साहब, मोना चौधरी ने थापर की तरफ इशारा करके खूंखारता भरे लहजे में रूपक लाल से पूछा, ठीक कह रहे हैं कि तुमने मुझसे अपने बेटे के बारे में झूठ बोला, जबकि मामला तुम्हारी शर्त का था? ह, हाँ, रूपक लाल भय से भरे स्वर में कांप कर कह उठा, मैंने तुमसे झूठ बोला था कि मेरा बेटा मर गया है, भागीरथ ने उसे मारा है, वह जिंदा है, यूरोप में है। मैं मैं अगले ही पल मोना चौधरी ने जेब से रिवॉल्वर निकाली और रूपक लाल के पेट से सटा दी। मोना चौधरी के चेहरे पर दरिंदगी उभर आई। ऐसा मत करो प्लीज, मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हें मुंह मांगा पैसा। रूपक लाल, मोना चौधरी खतरनाक लहजे में कह उठी, अगर तुमने इतना सस्ता खेल खेलना ही था तो महंगे मोहरों को बीच में नहीं लाना चाहिए था। इस खेल को अंजाम देने के लिए सूरज सिंह, सुजान सिंह ही बहुत थे। मैं दौलत लेकर दूसरों के काम जरूर पूरा करती हूँ, लेकिन दौलत देकर कोई मुझे अपने इशारों पर नचाए, ऐसा आज तक नहीं हो सका। मैं तभी फायर का तेज धमाका हुआ और रूपक लाल के शरीर को तीव्र झटका लगा। वह नीचे जा गिरा। गोली पीठ की तरफ से निकल गई थी। इससे पहले कि वह तड़प पाता, मोना चौधरी ने दांत भींचकर रिवॉल्वर सीधी की और ट्रिगर दबा दिया। दूसरी गोली रूपक लाल के माथे पर जा लगी। वह ठंडा हो गया। छाए सन्नाटे में मौत की महक शामिल हो गई थी। मोना चौधरी ने रिवॉल्वर जेब में डाली और devraj chauhan को देखा। devraj chauhan, थापर ने कठोर स्वर में कहा, भागीरथ तुम्हारा गुनाहगार है। तुम नहीं थापर, वह तुम्हारी पहचान वाला है। उसने कभी एहसान किए थे तुम पर, उसने कभी एहसान किए थे जो तुम पर किए थे, मुझ पर नहीं। मैंने तो तुम्हारी वजह से, तुम्हारे जोर देने के कारण, तुम्हारी बात रखने के लिए यह काम हाथ में लिया, नहीं तो मैं इस काम के लिए तैयार ही नहीं था। कहने के साथ ही devraj chauhan ने दरिंदगी भरी निगाहों से भागीरथ मल्होत्रा को देखा, जो मौत के भय से कांपता सा नजर आ रहा था। सीधे तौर पर मेरा इससे कोई वास्ता नहीं, यह तुम्हारा मामला है।
थापर चेहरे पर क्रूरता के भाव समेटे पलटा और भागीरथ मल्होत्रा की तरफ बढ़ने लगा। भागीरथ का चेहरा डर से सफेद पड़ गया। नहीं थापर, मुझे कुछ मत कहो, प्लीज मुझे माफ कर दो। मैं भागीरथ, थापर ने पास पहुंचकर शब्दों को चबाकर क्रोध भरे स्वर में कहा, अगर आज मुझे तेरे एहसान याद न होते तो अब तक तेरी लाश पड़ी होती, लेकिन किसी का किया भला मैं याद रखता हूँ। इसके साथ ही थापर का जबरदस्त घूंसा भागीरथ के चेहरे पर पड़ा। भय से चीखता हुआ भागीरथ मल्होत्रा नीचे जा गिरा। थापर ने दांत पीसकर खतरनाक स्वर में कहा, मुझ पर किए तेरे सारे एहसान आज से खत्म होते हैं भागीरथ मल्होत्रा, तुझे जिंदा छोड़कर आज मैंने उन एहसानों को चुका दिया। भागीरथ मल्होत्रा कांपता सा नीचे पड़ा रहा। उसके चेहरे से अभी भी अविश्वासी टपक रहा था कि उसे जिंदा छोड़ दिया गया है। तभी रुस्तम राव ने भीतर प्रवेश किया। उसके साथ अमित भी था, जो कि अभी तक वही मजदूरों वाले रूप में भिखारी से भी गया गुजरा लग रहा था। नमस्कार थापर साहब, रुस्तम राव एकाएक खुशी भरे स्वर में कह उठा। फिर devraj chauhan को देखते हुए अमित को धकेलते हुए आगे करता हुआ बोला, बाप अमित को ले आयला है। सबकी निगाहें अमित पर जा टिकी। कहाँ से लाए हो इसे? devraj chauhan की नजर अमित से हटकर रुस्तम राव पर जा टिकी। बाप, वो कालू राम बोला था कि अमित को भिखारी बनाकर भिखारियों के पास रखेला है। इस छोटे से शहर में क्या वांदा है? ये एक जगह अपनी दुकानदारी लगाएला था कि अपन दो चार लात मारकर इसे इधर को ले आएला। रुस्तम राव ने हाथ की उंगलियों से सिर के बालों को खुजला था। रूपक लाल की लाश देखते ही अमित के चेहरे पर घबराहट भर आई थी, परंतु अपने पिता को ठीक देखकर उसके चेहरे पर तसल्ली के भाव उभरे। रुस्तम राव ने यहाँ के बदले माहौल को देखा और हालात को समझता चला गया। devraj chauhan की निगाह मोना चौधरी पर जा टिकी। devraj chauhan, मोना चौधरी का सपाट स्वर कठोर था। इस वक्त हालात ही ऐसे हो गए हैं कि हम लोगों में इस बात का फैसला नहीं हो सका कि हम में बड़ा कौन है, जीता कौन। जो जंग हम में शुरू हो गई है उसका अंत जीत हार के बिना नहीं हो सकता। devraj chauhan के चेहरे पर गंभीरता थी। ठीक है मोना चौधरी, मैं तुम्हारी बात को याद रखूंगा और भविष्य में फिर ऐसे ही किसी वक्त का इंतजार करूंगा जब हम दोनों आज ही की तरह फैसला करने के लिए आमने सामने खड़े हो सकें। मोना चौधरी सख्त चेहरे के साथ पलटी और बाहर निकलती चली गई। महाजन और पारसनाथ ने भी बाहर निकलने में देरी न लगाई। सूरज सिंह हाथ में रिवॉल्वर थामे हक्का बक्का रह गया। वह समझ नहीं पाया कि क्या हो रहा है। वह तो यहाँ भाई की मौत का बदला लेने की खातिर आया था, devraj chauhan को मारने आया था, लेकिन मोना चौधरी ने उसके बदले में कोई दिलचस्पी नहीं ली।
शायद इसलिए कि मौत के वक्त उसका भाई मोना चौधरी का नहीं, देवराज चौहान का साथी था। देवराज चौहान की निगाह फौरन सूरज सिंह की तरफ घूमी। सूरज सिंह के होठ भींच गए, रिवॉल्वर हाथ में दबी थी। मैं जानता हूँ तुम क्या करने की सोच रहे हो, देवराज चौहान ने कठोर स्वर में कहा। तुम्हारे भाई की लाश बंगले के पीछे वाले हिस्से की तरफ पड़ी है। समझदारी इसी में है कि अपने भाई की लाश को लेकर चले जाओ, वरना तुम्हारी लाश भी यहीं पड़ी होगी। सूरज सिंह ने अपनी कोवे की चोंच जैसी नाक को मसला। उसका दिमाग बहुत तेजी से दौड़ रहा था। सारे हालात उसके सामने थे और वह बखूबी समझ रहा था कि देवराज चौहान ने जो कहा है ठीक कहा है, वह कुछ नहीं कर सकता और उसे फौरन शूट किया जा सकता है। लेकिन अपने भाई की मौत को वह नहीं भूल सकता था। भाई की मौत का बदला लिए बिना भला उसे चैन कहाँ मिल सकता था। मन ही मन उसने फैसला किया कि अभी ठीक वक्त नहीं है देवराज चौहान को शूट करने का। लेकिन भाई की मौत की कसम खाकर उसने मन में दोहराया कि बहुत जल्द देवराज चौहान को तलाश करके शूट करेगा। ओ कोवे, बांकेलाल राठौर एकाएक दरिंदगी भरे स्वर में कह उठा, थारे कनवा में मैला तो ना आया फंसो, मारी बात थोड़े कानों में घुसो कि नहीं, अपने भाइयों के पास जानो है का, डालू अंदर थारे गोली। सूरज सिंह ने उसी पल हाथ में दबी रिवॉल्वर फेंकी और चेहरे के भावों पर काबू पाने की चेष्टा करते हुए बाहर की तरफ बढ़ गया। इस बात का विचार तो सूरज सिंह पक्का कर चुका था कि भाई के शरीर को अग्नि देने के बाद देवराज चौहान का काम तमाम करेगा। देवराज चौहान का काम तमाम करेगा। सूरज सिंह के बाहर निकलते ही देवराज चौहान और थापर की निगाहें मिली। थापर शांत भाव से चलता हुआ देवराज चौहान के पास पहुंचा और अफसोस भरे स्वर में कह उठा, माफ करना देवराज चौहान, मैंने तुमसे गलत काम करने को कह दिया था। मैं खुद नहीं जानता था कि भागीरथ और रूपक लाल का क्या खेल खेल रहे हैं। मालूम होता तो। थापर, देवराज चौहान ने मुस्कुराकर उसके कंधे पर हाथ रखा। जो भी हुआ उसमें किसी की गलती नहीं है। तुम्हारी जगह मैं भी होता तो गलती खा जाता। लेकिन लेकिन जैसी बात मत करो। हम लोग जिस धोखेबाजी की दुनिया में रहते हैं वहाँ ऐसा हो जाना आम बात है। ऐसी बातों की परवाह नहीं किया करते। लेकिन मेरे कारण मोना चौधरी तुम्हारी दुश्मन बन। फिर वही बात था पर मोना चौधरी अगर मेरी दुश्मन बनती है तो उसे मेरी भी दुश्मनी का सामना करना पड़ेगा। यह बात मुझे ही नहीं, मोना चौधरी को भी सोचनी है। थापर गहरी सांस लेकर रह गया। अब यहाँ मेरी जरूरत नहीं, मैं चलता हूँ, देवराज चौहान बोला। थापर ने गहरी सांस ली और फीकी मुस्कान के साथ सिर हिला दिया। देवराज चौहान ने पुनः थापर का कंधा थपथपाया और हाथ का इशारा करके साथ ही बाहर की तरफ बढ़ता चला गया। उसके पीछे जगमोहन और सोहनलाल थे। बाप, रुस्तम राव का स्वर देवराज चौहान के कानों में पड़ा। देवराज चौहान ठिठका, पलटकर रुस्तम राव को देखा।
जाते हुए अपन का सलाम ले लो बाप। रुस्तम राव ने अपना हाथ बालों में फेरा। देवराज चौहान ने मुस्कुराकर सिर हिला दिया। ओ मन्ने का पियो जी, इधर भी। देवराज चौहान ने बांकेलाल राठौर पर मुस्कुराती निगाह मारी। देवराज चौहान को देखते ही बांकेलाल राठौर ने अपनी मूछ को उंगली लगाई। मारे गुरदासपुर की लस्सी कहीं मिलो तो याद रखियो भयो, बीच में मक्खन का गोला जरूर पड़ो होएगो। बांकेलाल राठौर कह उठा। देवराज चौहान ने मुस्कुराकर सिर हिलाया और बाहर निकलता चला गया। जगमोहन भी, परंतु सोहन लाल अमित के पास ठिठका। जेब से एक रुपए का नोट निकाला और उसकी हथेली पर रखता हुआ कड़वे स्वर में बोला, रख ले, तेरे या तेरे बाप के काम आएगा। तू मुझे क्या चेक देगा? और खबरदार अगर मुझे चाचा कहा तो मेरी इज्जत खराब मत करना, उल्लू का पट्ठा कहीं का। कहने के साथ ही सोहन लाल बाहर निकलता चला गया। मोना चौधरी जब बाहर निकलकर कार तक पहुंची, पारसनाथ और महाजन कार तक पहुंचे तो सब ठिठक कर रह गए। चार कदमों के फासले पर फकीर बाबा खड़ा मंद मंद मुस्कुरा रहा था। मोना चौधरी की आंखें सिकुड़ी, परंतु होठों पर मुस्कान भी आ गई। बाबा, तुम चाहते थे कि मेरी और देवराज चौहान की लड़ाई रुक जाए, लो रुक गई। हाँ मिन्नो, रुक तो गई, लेकिन तुम्हारी जिद के कारण लड़ाई खत्म नहीं हो पाई। हर जन्म में तुम वही आदतों की मालिक रही, जरा भी बदली नहीं। मोना चौधरी के चेहरे पर अजीब से भाव उभरे। बाबा, तुम कहते थे कि पिछले दो जन्मों की बातें बताओगे। फकीर बाबा सिर्फ मुस्कुराकर रह गया। तुमने जवाब नहीं दिया बाबा। देवा भी आ रहा है, तुम्हारे सवाल की जरूरत देवा को भी है। फकीर बाबा के चेहरे पर शांति से भरी मुस्कान उभरी हुई थी। ऐसा खुश मोना चौधरी ने बाबा को पहले नहीं देखा था। और जब देवराज चौहान बाहर आया तो यह सब देखकर ठिठक गया। यह तो वही बाबा है, जगमोहन के होठों से निकला। देवराज चौहान अपनी कार की तरफ जाने की अपेक्षा बाबा की तरफ बढ़ा। कैसे हो देवा? फकीर बाबा ने मुस्कुराकर पूछा। ठीक हूँ, मुझे खुशी हुई कि कम से कम इस वक्त तो तुम लोगों की लड़ाई रुक गई। हाँ, लेकिन मुझे लगता है कि यह वक्ती चुप्पी है, देवराज चौहान ने शांत स्वर में कहा। फकीर बाबा सिर्फ मुस्कुराया, फिर बोला, मैं सिर्फ यह कहने के लिए यहाँ रुका हूँ कि तुम दोनों को और तुम सबके उन साथियों को पिछले दो जन्मों की दास्तान बहुत जल्द सुनाने आ रहा हूँ कि क्या क्या हुआ था। बहुत जल्द मैं तुम दोनों को और दूसरों को इकट्ठा बिठाकर सब कुछ बताऊंगा। शायद मेरी बातों को सुनकर तुम लोगों को पिछले जन्मों की दास्तान याद आ जाए। देवराज चौहान फकीर बाबा को देखता रहा। क्या तुम पिछले जन्मों के बारे में नहीं जानना चाहते कि तुम क्या थे? और क्यों नहीं जानना चाहता? जरूर जानना चाहता हूँ। देवराज चौहान बरबस ही मुस्कुरा पड़ा।
तो फिर मैं जल्दी ही तुम सबको इकट्ठा करूंगा, सब बताऊंगा। कहते हुए फकीर बाबा ने अपनी चमकती आंखें बंद की। एकाएक वह सबकी निगाहों के सामने से गायब हो गए। यह देखकर पल भर के लिए सभी हक्के बक्के रह गए। devraj chauhan और मोना चौधरी की निगाहें मिली। अगले ही पल वे दोनों अपनी अपनी कारों में जा बैठे, अपने रास्तों पर जाने के लिए। फिर जाने कब, कहाँ और किन हालात में मुलाकात होनी थी। तो यह था इस उपन्यास का अंतिम भाग। ऐसे ही मज़ेदार उपन्यास के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।